नमस्ते बच्चों, Paramedical Coaching Wallah यूट्यूब चैनल पे आप लोगों का बहुत स्वागत है। हमने लास्ट लेक्चर में स्कल एपी टाउन्स तक देखा था। देखो जैसे जैसे हम पढ़ते जा रहे हैं, मैंने आप लोगों को बताया ये हमारा एक रिवीजन क्लास टाइप है रिमाइंडेड बैच के लिए। तो हाँ, थोड़ा हम इतना ज़्यादा स्लो नहीं पढ़ाएंगे, आपको बिल्कुल फास्ट पढ़ाएंगे, लेकिन चीज़ें सारी कवर होगी। तो मैंने आप लोगों को लास्ट लेक्चर में बताया था कि आप जब भी कोई स्कल आ जाए, बीस नंबर का क्वेश्चन आ जाए, तो सारे व्यूज़ मत लिखिए, ठीक है। चार पर्टिकुलर व्यूज़ जो रूटीन व्यूज़ होते हैं वो लिख लीजिए, और एक स्पेशल व्यू आप लिखना चाहो तो लिख सकते हो। तो अब अगर अपन दूसरे की बात करें तो हमने जो दूसरा व्यू पढ़ना है वो है पीए व्यू। अब देखो एपी और पीए व्यू में ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता। अभी मैंने आपको लास्ट लेक्चर में एपी एक्सियल बताया था, ठीक है। एपी व्यू अलग है, एपी एक्सियल। एक्सियल में जब मैंने आप लोगों को जब लेक्चर पढ़ा रही थी मैं यूट्यूब पे, एक्सियल्स के एक्सियल के बारे में बताया था कि जब किसी सेंटर लाइन पे जो हमारी सीआर होती है मिड लाइन पे कुछ एंगल दिया जाए तो वो एक्सियल टर्म अपन उसको देते हैं, ठीक है। तो एपी में क्या होगा, कोई एंगल नहीं होता। हमने लास्ट में पढ़ा था कि जो एक्सियल है उसकी जो सीआर है उस पर अपन थोड़ा सा एंगल देते हैं, ठीक है। तो हमारा जो पीए व्यू है ये किस लिए किया जाता है, अगर पीए व्यू देखा जाए तो सेम उसी चीज़ के लिए किया जाता है। आप ये तीनों चीज़ इसमें, ये दोनों आप इसमें वापस रिपीट कर लेंगे, फ्रैक्चर्स और डिजीज, और अगर स्पेसिफिक अपन किसी चीज़ की बात करें तो ये हमारा फ्रंटल बोन को देखने के लिए किया जाता है, ठीक है। फ्रंटल बोन इसमें बहुत अच्छे से विजुअलाइज होती है। तो फ्रंटल बोन को देखने के लिए कौन सा व्यू किया जाएगा, पीए व्यू किया जाएगा। पेशेंट पोजीशन की बात करें तो सेम पेशेंट पोजीशन है, ठीक है, सेम पेशेंट पोजीशन अपन करेंगे। पार्ट पोजीशन की बात करें, देखो बच्चों आप लोग है ना, मैं ये मान के चलूंगी कि फ़र्स्ट ईयर ये जो बच्चे हैं अभी इनको थोड़ा बहुत पता है। तो पार्ट पोजीशन की बात करें तो पीए का मतलब क्या होगा कि जो हमारी रेज है वो पोस्टीरियर पार्ट से अंदर आएगी और एंटीरियर पार्ट से निकलेगी, ठीक है। अगर यहाँ डिटेक्टर लगा है और मैं पेशेंट हूँ, अगर ये डिटेक्टर है तो हम ऐसे प्लेस होंगे, तो ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा कि हमने क्या किया है, हमारा जो हमारी जो फ्रंटल बोन है या तो हेड सॉरी फोरहेड और नोज, इसको क्या किया है, प्लेस किया है, किस पे किया है, आईआर पे किया है। सेम सारी चीज़ें रिपीट होनी है कि जो हमारा एमएसपी है वो परपेंडिकुलर होगा आईआर के, ठीक है, और नो रोटेशन, रोटेशन नहीं, और नो टिल्ट, किसी भी तरह का कोई रोटेशन नहीं हो, कोई टिल्ट ना हो। देखो सारी चीज़ें आप लोगों को भी मैं बोर्ड पे लिखूंगी तो अपना रिवीजन जैसा कुछ बचेगा नहीं। मैं आप लोगों को एक बुक मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग में भी बताई थी, दोबारा बंद में बता देती हूँ कि डॉक्टर हामिद हुसैन के नाम से मनीष पब्लिकेशन की एक बुक आती है जिसके अंदर सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर बहुत अच्छे से डिस्क्रिप्टिव दे रखे हैं। आप उसमें अगर देखोगे तो आपको सारे आंसर मिल जाएंगे। मैं अभी आप लोगों को उस बुक का इसलिए बता रही हूँ ताकि अगर आप रिवीजन करो, आपको कोई चीज़ समझ में यहाँ नहीं आए तो आप उस बुक में देखो और यहाँ उसको आप मैच कर लेंगे तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा। वो बुक आप अपने साथ रखो, पढ़ो उसे, जिससे आप लोगों को आइडिया हो जाए कि अपन लोगों को क्या पढ़ना है, कैसे लिखना है एग्जाम में। उस बुक में एग्जाम में लिखने का तरीका भी आपको अच्छे से बताया गया है। अब अपन बात करेंगे पार्ट पोजीशन की। तो हमने उसको पार्ट पोजीशन को ऐसे रखा कि हमारा जो फोरहेड और नोज है वो क्या है, हमारे आईआर पे बिल्कुल टच है, टच बिल्कुल आईआर के प्लेस, आईआर पे प्लेस किया है हमने इसे, प्लेस ऑन आईआर। मैं बिल्कुल शॉर्ट बता रही हूँ कि आप लोगों को ऐसे ही एग्जाम में लिख के आ जाना है, ठीक है। और उस पर हमारा जो एमएसपी है वो आईआर के परपेंडिकुलर है। बेटा इन चीज़ों का अच्छे से ध्यान रखना है। ये जो मैं लिखती हूँ ना एमएसपी आईआर के परपेंडिकुलर है, या फिर है ना हमारा जो कॉर्नल प्लेन है वो पैरेलल है, कौन सी चीज़ आपके परपेंडिकुलर है, तो ये चीज़ें आप ऐसे लिख के आ जाओगे तो उससे काफ़ी कुछ क्लियर हो जाता है, क्योंकि पता है आपको एमएसपी क्या होता है। अब अगर अपन बात करें केवीएमएस की, तो केवीएमएस सीआर अपन चेंज करते हैं, बाकी सारा इसके इक्वल होता है, ठीक है। ये एक आप लोगों को जल्दी लिखवाने का तरीका है कि आप इसका अप्रोक्स केवीएमएस लिख के आ सकते हैं। अगर अपन सीआर की बात करें तो सीआर जो इसमें होती है, सीआर हमारी वही परपेंडिकुलर होती है आईआर के। Always CR is perpendicular to IR, ये तो हमेशा याद रखना है। और उसको ऐसे सेंटर किया जाता है, सीआर जो है हमारी वो परपेंडिकुलर है आईआर के, ठीक है। और उसको ऐसे सेंटर किया जाएगा कि जो सीआर होगी वो एग्जिट कहाँ से होगी, एग्जिट पॉइंट क्या है हमारे सीआर का, ग्लेबेला, ठीक है। तो ये हमारा सीआर होता है। रेस्पिरेशन कंडीशन की बात करें तो रेस्पिरेशन की सबसे अच्छी बात है कि जितने भी हमारे स्कल के रेडियोग्राफी है उसके अंदर हमारा कॉमन रेस्पिरेशन है, दैट इज सस्पेंड रेस्पिरेशन, मतलब आपको सांस रुकवानी होती है, ठीक है। आपको कहना होता है कि आप सांस ना तो लीजिए ना रोक, ना आप लीजिए ना छोड़िए, सांस आपको रुकवानी होती है। कब? ड्यूरिंग द एक्सपोजर, एक्सपोजर के टाइम। तो ये दोनों में कॉमन है, ये हर व्यू में कॉमन है आपके, ठीक है। जितने भी व्यू पढ़ेंगे अपन सब में कॉमन है। अब इवोल्यूशन क्राइटेरिया क्या होता है बच्चों? इवोल्यूशन क्राइटेरिया में सबसे सबसे ज़्यादा पता है क्या है, आप क्या क्या चीज़ें लिख सकते हैं। नो रोटेशन जो आपने इधर लिखा है वो आप उधर भी लिख सकते हैं कि no rotation present in the desired image, हमें कोई सा भी रोटेशन नहीं दिखा है। अब रोटेशन में देखो, अब बहुत ज़्यादा जो बच्चा बेसिक पढ़ता है, बहुत ज़्यादा डीप पढ़ता है, तो नो रोटेशन को कैसे एविडेंट किया जाता है, कैसे पता लगाएंगे? तो पीएमए कैसे पता लगाएंगे कि जो हमारा ईएएम है, ठीक है। एक्सटर्नल ऑडिटरी मीटर्स, ये सेंटर लाइन से दोनों जो है दोनों इनकी इक्वल डिस्टेंस पे होगा, ठीक है। तो नो रोटेशन आपके सब में, इसमें जितना भी है नो रोटेशन पी ए पी में, ए पी पी ए का एक ये बोनस मान लो, नो रोटेशन इसमें आता है, ठीक है। इसमें बिल्कुल भी रोटेशन नहीं होता, आपकी बिल्कुल परफेक्ट इमेज होती है, टेढ़ा मेढ़ा टिल्ट वगैरह कुछ नहीं होता, ठीक है। फिर आप चाहो तो ये चीज़ें लिख सकते हैं कि कोई फ्रैक्चर है, कोई बोन है, तो आपको स्पेसिफिक जो बोन दिखाई दे रही है आप उन सब बोन्स के नाम इसमें एक एक दो दो पॉइंट इसमें लिख सकते हो, ठीक है। अगर अपन आगे चले तीसरे व्यू की बात करें, अब आता है हमारा स्कल लेटरल, ठीक है। स्कल लेटरल पोजीशन की बात करें, अब जो हमारा लेटरल पोजीशन है, हमारी जो लेटरल पोजीशन है वो कोई सा भी हो सकता है, राइट या लेफ्ट, इधर राइट या फिर लेफ्ट, कोई सा भी हो सकता है, राइट या लेफ्ट कोई सा भी हो सकता है। किस लिए किया जाता है ये, इसकी इंडिकेशन किस लिए है, सेम इसलिए इसीलिए किया जाता है। और अगर मान लो पहले फ्रैक्चर और नियोप्लास्टिक चीज़ें, नियोप्लास्टिक डिस्प्लेसमेंट देखने के लिए तो किया जाता ही है ये, उसके अलावा ये अगर किसी चीज़ के लिए किया जाता है तो फेशियल बोन्स, ऑर्बिट्स और मैंडिबल की इन्फ्लामेटरी प्रोसेस देखने के लिए किया जाता है। कुछ अलग मैं आपको बता दूं, फेशियल बोन्स, इस ऑर्बिट, इसी में वो फेशियल बोन्स है हमारी ये, मैंडिबल की इन्फ्लामेटरी प्रोसेस प्रोसेस देखने के लिए किया जाता है, ठीक है। सेम पोजीशन है, पेशेंट या तो इरेक्ट में होगा, सिपाइन सुपाइन में होगा। अब इसमें क्या होगा, पार्ट पोजीशन चेंज हो जाएगी, पार्ट पोजीशन ऐसे चेंज हो जाएगी कि जो हमारा स्कल है, ठीक है, स्कल में जो क्या होगा हमारा, इसमें पेशेंट इरेक्ट में होगा और या फिर प्रोन में होगा, सॉरी ये तो लेटरल में थोड़ा सा चेंज हो जाता है। पेशेंट हमारा इरेक्ट में होगा या प्रोन में होगा, किसकी तरफ देखता हुआ, फेसिंग द I R. अब तक जो हमारा एपी और एपी में क्या था, फेसिंग द ट्यूब, इसमें किधर की तरफ देख रहा था, फेसिंग द x ray tube, और इसमें इधर की तरफ देख रहा था प्रोन पीए में फेसिंग द I R. ये थोड़ा सा स्पीड से हो जाता है बच्चों, क्योंकि अभी बिल्कुल रिवीजन आप लोगों को बताना है ना, मुझे खुद को ऐसा लगता है कि अपन बहुत ज़्यादा स्पीड से पढ़ते हैं, लेकिन अभी क्लासेस चल रही रिवीजन, तो रिवीजन क्लास में हम सिर्फ जल्दी जल्दी आप लोगों को बताएंगे। जो टर्म है आपको समझ में नहीं आए आप फटाफट से कमेंट में पूछ सकते हैं, आप लोग टेलीग्राम चैनल पे पूछ सकते हैं। पार्ट पोजीशन की बात की जाए, इसमें जो भी डिजायर्ड पार्ट है, जो भी अफेक्टेड एरिया है, चाहे अप लेफ्ट हो चाहे राइट हो, हमेशा जब भी लेटरल होगा या ओब्लिक होगा तो अपन ऐसे लिख देते हैं जो अफेक्टेड एरिया है, मैं थोड़ा बड़ा इसको लिख देती हूँ, Affected area close to IR, मतलब क्लोज या नियर हमारा जो अफेक्टेड एरिया है वो क्या होगा, किसके आईआर के पास होगा, कितने डिग्री एंगल में, 90 डिग्री के एंगल में। मतलब ये हमारा पेशेंट का पोजीशन है, हम इसको क्या करेंगे, जैसे आप सपोज कीजिए मैं प्रोन पोजीशन में खड़ी हूँ ऐसे, तो इसको अफेक्टेड एरिया जैसे राइट है तो 90 डिग्री के एंगल में अपन क्या करेंगे, रोटेट करेंगे, और जो हमारा राइट वाला एरिया है उसको क्या करेंगे, आईआर के पास में लेके आएंगे। तो हमने क्या किया, rotate the affected area and bring close to the IR. Affected area को रोटेट किया 90 डिग्री के एंगल में और उसको आईआर के पास लेके आए। ये हमारा क्या होता है, पार्ट पोजीशन। अब अपन लाइन की बात करें, मैं आप लोगों को एक बोनस चीज़ बता देती हूँ, आप लोगों को एक बोनस मैं आपको बता देती हूँ कि जब भी अपन एपी की बात करते हैं, एपी या पीए की, तो एमएसपी क्या होती है, आईआर के परपेंडिकुलर। जब हम लेटरल में चले जाते हैं तो एमएसपी क्या हो जाती है, आईआर के समानांतर या पैरेलल। ये इतनी सी आपको लिख के आनी है, इतना इतना सा आप लिख के आ जाओ। आपको टेबल फॉर्म समझता है टेबल फॉर्म में लिख के आ जाओ, आपको डिस्क्रिप्टिव समझता है आप डिस्क्रिप्टिव में लिख के आ जाओ। एक्सपोजर की बात की जाएगी, एक्सपोजर हम इसमें भी सेम रखेंगे, ठीक है। अब हम अगर सीआर की बात करें तो सीआर वही हमेशा, सीआर हमेशा हमारे है ना आईआर के परपेंडिकुलर होती है, ठीक है। सीआर जो है हमारी हमेशा आईआर के क्या होगी, परपेंडिकुलर। सीआर हमेशा आईआर के परपेंडिकुलर होगी। और अगर लेटरल की बात की जाए तो हमारे आउटर कैंथस और ईएम के बीच में होगी, मिडिल ऑफ आउटर कैंथस और ईएम एंड ईएम। रेस्पिरेशन मैंने आप लोगों को सेम बताया था। इवोल्यूशन क्राइटेरिया अब आप लोगों को क्या दिख रहा है, लेटरल में आप देखोगे, लेटरल में अगर कोई भी चीज़ सबसे अच्छी दिखती है, जो मैंने यहाँ फेशियल बोन्स में बताया था आप लोगों को, और एक और चीज़ मैं इसमें लिखवा देती हूँ इंडिकेशन में, सेला टर्सिका। सेला टर्सिका बहुत अच्छे से विजुलाइज होती है स्कल लेटरल में, तो आप स्कल लेटरल में सबसे अच्छा लिखेंगे कि सेला टर्सिका इसमें अच्छे से विजुलाइज हुई है, और एक दो बोन्स जो आप लोगों को लेटरल व्यू में दिख रही है उन सबके नाम आप लोगों को इसमें लिख के आने हैं। अब अगर स्कल का ऐसे पूछा जाता है तो हम एक स्पेसिफिक व्यू और देख लेते हैं इसका, कि अगर अपन एक स्पेसिफिक व्यू देखें, हम लास्ट इसका स्पेसिफिक व्यू देखेंगे, एक जो फोर्थ अपन को करके आना है, S M V, सबमेंटो वर्टेक्स या वर्टिकल व्यू।
जैसे नाम से ही पता चलता है ये हमारा मेंटल पॉइंट है, मैं आप लोगों को प्रीवियस लेक्चर में बता चुकी हूँ। तो सब का मतलब होता है नीचे, तो ऐसे रेडिएशन दे कि मेंटल पॉइंट के नीचे और वर्टेक्स से निकले, तो ऐसा तो कोई ट्यूब हो नहीं सकता कि हम यहाँ लगाए, तो हम क्या करेंगे, नेक को एक्सटेंड कर लेंगे। तो अब जब हम नेक को इतना एक्सटेंड कर रहे हैं, ठीक है, मतलब हम स्ट्रेन दे रहे हैं पेशेंट को, थोड़ा सा आप पेशेंट में मूवमेंट करवा रहे हो। अगर इनकेस हमें ये चीज़ का हमेशा ध्यान रखना है ये वाला व्यू करने से पहले कि पेशेंट को कोई सर्वाइकल इंजरी या किसी तरह का कोई फ्रैक्चर या कोई हिस्ट्री या कोई मोच वगैरह तो उसके नेक में नहीं है, तो अपन ये एक्सरे नहीं करेंगे। जब भी कोई स्पेशल व्यू करते हैं तो उसके कुछ ना कुछ कॉन्ट्राइंडिकेशंस भी होते हैं, आप चाहो तो इस कॉन्ट्राइंडिकेशंस को लिख सकते हो, ठीक है। अब इंडिकेशंस की बात की जाए तो इंडिकेशन इसका मेन ही हमेशा बेस ऑफ स्कल देखने के लिए किया जाता है। इसके अगर इंडिकेशन की बात करें तो ये बेस ऑफ स्कल देखने के लिए किया जाएगा। पेशेंट पोजीशन की बात करें, पेशेंट इसमें इरेक्ट पोजीशन में होता है, ठीक है, फेसिंग the starting में फेसिंग the IR. फिर हम पार्ट पोजीशन की बात करें, जैसा भी मैंने आप लोगों को एक्सप्लेन किया, पार्ट पोजीशन में क्या होगा कि हम हमारे नेक को इतना एक्सटेंड करेंगे कि जो हमारा वर्टेक्स है वो हमारे आईआर हमारे आईआर के सेंटर में आ जाए। तो सबसे पहले नेक इज एक्सटेंडेड, कितना एक्सटेंडेड, नेक को एक्सटेंडेड किया गया सो that, जिससे कि हमारा जो वर्टेक्स है, vertex should be placed on the center of IR, हमारे आईआर के सेंटर में हो जाए। ये चीज़ आप लोगों को समझनी है कि हमने इस तरीके से नेक को एक्सटेंड किया, जिसे अपन ने शॉर्ट टर्म में बोलेंगे हाइपर एक्सटेंड किया, कि हमारा जो आईआर है उसके बिल्कुल बीचों बीच क्या आ जाए, हमारा वर्टेक्स पॉइंट आ जाए, ठीक है। आप इस पोजीशन को सुपाइन में भी कर सकते हैं, लेकिन ये पोजीशन हमेशा mostly in the cases erect में की जाती है, क्योंकि इजी अवेलेबिलिटी हो जाती है हमारे इरेक्ट डिटेक्टर की, ठीक है। तो क्या होगा कि अब हम ऐसे करें, अब क्या होगा इसमें क्या होता है, जैसे मैंने आप लोगों को इसके लेक्चर में बताया था सब मेंटो वर्टिकल का, कि हमारी जो सी आर होती है ना वो आई ओ एम एल पे परपेंडिकुलर होती है। आप लोगों को इस सब मेंटो वर्टिकल व्यू अगर अच्छे से देखना है, अच्छे से समझना है, तो आप इसका प्रीवियस, हमारे प्रीवियस लेक्चर में इसका पॉइंट देख सकते हो, ठीक है। तो अगले में अगर आप देखोगे अगला अपन देखें, पार्ट पोजीशन ही हो चुका है। एक्सपोजर क्राइटेरिया की बात करें, एक्सपोजर फैक्टर्स की बात करें, तो सेम अपन जो करते आए हैं वो इसमें से देंगे। सी आर जो होगी, सी आर ऐसे होगी, हमारी एंटर करेगी सी आर, सी आर जो है हमारी आई ओ एम एल के परपेंडिकुलर होगी, ठीक है। ये चीज़ आप लोगों को याद रखनी है। सी आर जो है वो हमारे आई ओ एम एल लाइन के परपेंडिकुलर है, ठीक है। इस व्यू को अगर आपको अच्छे से समझना है तो आप प्रीवियस लेक्चर देख सकते हैं। इस व्यू के लिए मैं आपको एक बात ज़रूर कहूँगी कि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट व्यू है, इसके लिए मैं कह सकती हूँ कि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये आपसे अलग पाँच नंबर में भी पूछा जा सकता है। तो अगर स्कल का अगर आप लोगों के आ जाता है, स्कल अगर आप लोगों के आ जाता है तो आप लोगों को ये चार व्यू लिख के आने हैं, ठीक है। तो ये आप लोगों का आज स्कल का व्यू कंप्लीट हुआ है। आप चाह अब स्कल में और कौन से क्वेश्चन बन सकते हैं, अब अपन देखेंगे मैंडिबल में कौन कौन से क्वेश्चन बन सकते हैं। तो सबके जो है ना बच्चों, सबके अलग अलग व्यू बनेंगे, ठीक है। हर जितना भी टॉपिक है आप सब, आपको है ना अपनी जो भी रेफरेंस बुक है, अगर आपकी कोई पर्टिकुलर रेफरेंस बुक है तो आपको उस तरीके से करना है। मैं आप लोगों को तरीका बता दी हूँ कि आप लोगों को ऐसे करना है कि जब बोन्स स्कल के आ जाए तो आपको क्या करना है। अब कौन सा क्वेश्चन इस इस वाली यूनिट में से आ सकता है, अपन ने जो पहले कल लास्ट लेक्चर में देखी है पीएनएस, पेरानेजल साइनसिस। अगर सपोज कीजिए आपके 20 नंबर में पीएनएस का क्वेश्चन आता है तो आप इसे कैसे करेंगे। मैंने अभी तक बताया कि आप क्वेश्चन को कैसे फिल कीजिए, डायग्राम बनाइए। अब अपन बात करेंगे सिर्फ और सिर्फ कि क्वेश्चन को कैसे अटेम्प्ट करेंगे, क्या करेंगे अपन उस क्वेश्चन में। पीएनएस आ जाता है तो सबसे पहले आप इसकी लिखेंगे फुल फॉर्म, ठीक है, कि पीएनएस क्या होता है। अब इसके बारे में थोड़ा सा इंट्रोडक्शन आप लिखेंगे कि कितने हमारे पेरानेजल साइनसेस होते हैं, उन सब के बारे में आपको उनका पूरा का पूरा नेम लिखना है, ठीक है। आप चाहे तो एक टिपिकल डायग्राम बना सकते हैं साइनसेस का, अगर आप बनाना चाहे तो आपको काफ़ी अवेलेबल हो जाएगा, हम आपको टेलीग्राम पे इजी डायग्राम अवेलेबल करवा देंगे, ठीक है। फिर उसके अलावा अगर आपको अच्छे मार्क्स लेने हैं तो आप चार पाँच में इसकी ANATOMY भी थोड़ा सा बता सकते हैं। ये it's all up to you, ये आपकी इच्छा है तो बताइए, नहीं है तो नहीं बताइए, ठीक है। फिर अगर अपन आगे बात करें तो अब अपन इसमें लिखेंगे कि डिफरेंट व्यू कौन से होते हैं पीएनएस के, डिफरेंट व्यू कौन से हैं पीएनएस के, उनके बारे में। सबसे ज़्यादा जो पीएनएस का हमारे रूटीन में जो किया जाता है, सबसे ज़्यादा किया जाने वाला पीएनएस का व्यू है Waters view. Waters view PNS के लिए सबसे ज़्यादा किया जाता है। इस तरीके से व्यू कौन कौन से होते हैं इनके बारे में आप लोगों को लिखना है। अगर मान लो क्वेश्चन आ जाता है कि अगर आप लोगों से पूछा जाए, ये मैंने पीएनएस का आप लोगों को बताया, अगर आप लोगों से पूछा जाए कि फेशियल बोन से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आते हैं तो बच्चों सब में तरीका सब में सेम है। जब तक आप लोगों को इनके ANATOMY और इनके बारे में नहीं पता होगा आप लोग क्वेश्चन नहीं कर सकते। तो तरीका सब में सेम है, अटेम्प्ट आप लोगों को सबको सेम तरीके से करना है कि आप लोगों को सारी चीज़ें कि कैसे लिखना है। मैटर मैंने आप लोगों को बता दिया, उस बुक में आप लोगों को बहुत अच्छे से मिल जाएगा। आप लोगों को टेलीग्राम पे इसका मैटर अवेलेबल करा दिया जाएगा, डायग्राम्स अवेलेबल करवा दिए जाएंगे। लास्ट टाइम पे आपको कैसे पढ़ना है वो सारी चीज़ें आप लोगों को टेलीग्राम पे अवेल करवा दी जाएगी, ठीक है। तो हमारी आज एक यूनिट कंप्लीट होती है। मैंने आप लोगों को इसमें सिर्फ इसके बारे में बताया, बोन्स के बारे में बताया, स्कल के बारे में बताया। नेक्स्ट लेक्चर में हम सेकंड यूनिट के बारे में पढ़ेंगे, या तो हम चेस्ट और एब्डोमेन के बारे में देखेंगे या फिर हम अपर या लोअर एक्सट्रीमिटीज़ के बारे में देखेंगे। तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए। All the very best, thank you so much.